स्वागत, बंदन, अभिनंदन। तो दोस्तों, इकाई चार तुलनात्मक राजनीतिक विश्लेषण का वीडियो मैं आपके लेकर आया हूँ। इसमें हम लोग डिस्कस करेंगे टॉप ट्वेंटी ऐसे क्वेश्चंस जो आपके आने वाले UGC NET political science के एग्जाम में आ सकते हैं। और दोस्तों आ क्या सकते हैं, इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस आपके लिए बिल्कुल डेफिनेटली मिलेंगे ही, क्योंकि दोस्तों पैटर्न यही है क्वेश्चंस का, इसी तरह के क्वेश्चंस वो घुमा फिरा के आपके लिए देते हैं। बस हमारी कंसेप्ट क्लैरिटी है तो आप आराम से कर लोगे। तो दोस्तों आज का वीडियो हिंदी मीडियम वालों के लिए है, क्योंकि आप ऑलरेडी देख चुके हैं थंबनेल को। हिंदी मीडियम इसलिए क्योंकि ऑलरेडी इंग्लिश मीडियम का वीडियो आ चुका है, तो मैं चाह रहा हूँ कि आपके लिए हिंदी मीडियम के साथ साथ इंग्लिश मीडियम, इंग्लिश मीडियम के साथ साथ हिंदी मीडियम, इस तरह के वीडियो देता रहूँ, तो दोनों का काम होता रहेगा एक साथ। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर पहला। तो पहला क्वेश्चन आपसे क्या बोल रहा है, तुलनात्मक राजनीति के जनक के रूप में किसे माना जाता है? तो भैया तुलनात्मक राजनीति की बात हो रही है और अरस्तु को नहीं मानोगे तो किसको मानोगे यार? तो करेक्ट आंसर है आपका अरस्तु। वैसे ऑप्शंस आपके लिए और भी बहुत सारे दिए हुए हैं, मगर ये सब किसी काम के नहीं है। बात करते हैं दोस्तों सेकंड क्वेश्चन की। सेकंड क्वेश्चन है, सामान्य प्रणाली सिद्धांत की व्याख्या किसने की थी? दोस्तों सामान्य प्रणाली सिद्धांत का मतलब होता है इंग्लिश में जनरल सिस्टम थ्योरी। तो ये जीएसटी वो वाला जीएसटी नहीं है, नहीं तो आप जीएसटी समझ लो। तो दोस्तों सामान्य प्रणाली सिद्धांत की व्याख्या की थी लुडविग वॉन बर्टनाफ ने। बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि इनपुट आउटपुट दृष्टिकोण और संरचनात्मक कार्यात्मक दृष्टिकोण निम्न में से प्राप्त किए गए हैं। तो जो इनपुट आउटपुट दृष्टिकोण है और जो संरचनात्मक कार्यात्मक दृष्टिकोण है वो कौन सी सिद्धांत में से या कौन से दृष्टिकोण से प्राप्त किए गए हैं? तो दोस्तों करेक्ट आंसर है आपका सामान्य प्रणाली सिद्धांत। अब आप समझ रहे हैं, मैंने आपके लिए दो क्वेश्चन में, तीन क्वेश्चन में ही दो बार जनरल सिस्टम थ्योरी के बारे में बता दिया। तो इससे आप एक थोड़ा सा क्लू मान के चलिए कि जनरल सिस्टम थ्योरी से दोस्तों क्वेश्चन बनेगा आपका comparative politics में। बात करते हैं साथ में क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर है, किसने कहा राजनीतिक विज्ञान सत्ता को साझा करने और आकार देने का अध्ययन है? मैं आपको हर बार अपने वीडियो में बताता हुआ आया हूँ कि भाई स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन चाहे आपकी दसों के दसों यूनिट में से कोई सी भी यूनिट हो, क्वेश्चन जरूर बनते हैं। तो comparative politics से यानी कि आपका तुलनात्मक राजनीति जो है उससे आपका यहाँ पर आ रहा है क्या कि राजनीतिक विज्ञान सत्ता को साझा करने और आकार देने का अध्ययन है। ये किसने कहा? तो दोस्तों ये कहा है लासबेल और कैप्लॉन ने। बात करते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किसने कहा राजनीतिक व्यवस्था सामाजिक व्यवस्था की एक उप व्यवस्था है? तो दोस्तों अच्छा क्वेश्चन, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी है, पहले भी आ चुका है। तो करेक्ट आंसर है डेविड ईस्टन। बाकी आपको ऑप्शन में आलमंड का भी दिया हुआ है, कैप्लन का नाम भी दिया है, ड्यूस का भी दिया हुआ है, मगर हमेशा की तरह ये तीनों ऑप्शन आपके इररिलेवेंट है, मतलब इनका यहाँ पर कोई उपयोग नहीं है। बात करते हैं साथ ही क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि निम्नलिखित में से कौन सा बादाम द्वारा समझाया गया राजनीतिक व्यवस्था का गुण नहीं है? अब कंफ्यूज मत होना यार, बादाम का मतलब यहाँ पर ये हो खाने वाला बादाम नहीं है, बादाम का मतलब यहाँ पर आलमंड जो है उनके बारे में बात की जा रही है। तो दोस्तों आलमंड एक थिंकर है comparative politics के।
बस ये है कि मैंने जब ट्रांसलेट किया है इस पूरे बोल सकते इंग्लिश मीडियम के पीडीएफ को, तो आप रिजल्ट देख सकते हो, है ना। तो मतलब यार कभी-कभी कितना मुश्किल हो जाता है ना किसी भी चीज़ को ट्रांसलेट करना। ट्रांसलेट करके सोचते हैं कुछ और आ जाता है कुछ, तो कुछ ऐसा ही हुआ। लेकिन आप टेंशन मत लीजिए, इसका आंसर मैं आपको बता चुका हूँ, आलमंड है और आपका ऑप्शन होगा करेक्ट विकास। विकास की इन्होंने बात की हुई है कि राजनीतिक व्यवस्था का गुण विकास नहीं होता है, व्यापक व्यापकता होता है, अन्योश्रितता होती है, सीमाओं का अस्तित्व होता है, लेकिन विकास नहीं होता। सातवां प्रश्न है, किसने कहा सत्ता भ्रष्ट करती है और पूर्ण सत्ता पूर्ण रूप से भ्रष्ट करती है? देख रहे हो आप शब्दों का खेल देख रहे हो स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में। तो दोस्तों ये कहा है लॉर्ड एक्टन ने। बात करते हैं साथ में क्वेश्चन नंबर एट की। क्या कहता है क्वेश्चन नंबर एट आपसे? राजनीतिक व्यवस्था की पांच विशेषताओं की व्याख्या किसने की है? तो दोस्तों बादाम और पावेल। अब फिर से बादाम आ गया भाई, तो कंफ्यूज मत होना, बार बार नहीं बताऊंगा, बट आपको पता चल गया होगा बादाम का मतलब क्या है। तो बादाम और पावेल आपका आंसर है। पांच विशेषताएं राजनीतिक व्यवस्था की जो दी हैं वो इन दोनों थिंकर्स ने दी हुई हैं। बाकी तीन ऑप्शन आप यहाँ पर स्किप कर सकते हैं। बात करते हैं ब्लैक बॉक्स मॉडल, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनता है। ब्लैक बॉक्स मॉडल का मैंने तो सिंपल क्वेश्चन आपको दिया है कि योगदान किसने दिया है, लेकिन आपको ब्लैक बॉक्स मॉडल की थ्योरी के बारे में भी पता होना चाहिए। अगर आपको पता होगा दोस्तों तो आप बहुत अच्छे से ये क्वेश्चन कर पाएंगे। डेविड ईस्टन करेक्ट आंसर है हमारा इस क्वेश्चन का। चलते हैं साथियों दसवें क्वेश्चन पर। बादाम के अनुसार, फिर से बादाम आ गया भाई, अरे काजू भी आओ यार, बादाम ही बादाम आ रहे हो। ऐसा कोई है क्या पॉलिटिकल साइंस में थिंकर जिसका हिंदी में अनुवाद करना है तो काजू बन जाए? यदि हो तो कमेंट करके बताना, और नहीं तो कभी मुझे मिलेगा तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो बात करते हैं साथियों बादाम की फिर से, यानी कि सॉरी <laughs> आलमंड की। तो आलमंड की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपके लिए दिया हुआ है कि उनके अनुसार कौन सा एक इनपुट फंक्शन है। तो दोस्तों रुचि अभिव्यक्ति यानी कि इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन, इंग्लिश में यदि मैं आपसे बात करूं तो ये आपका इनपुट फंक्शन है आलमंड के अनुसार। बात करते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर इलेवन की। इलेवन क्वेश्चन डेविड ईस्टन के अनुसार इनमें से कौन सा एक इनपुट फंक्शन है? तो निर्णय, संचार, समर्थन, इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों डेविड ईस्टन के अनुसार समर्थन एक इनपुट फंक्शन है। अब आपको डिफरेंस समझ में आ रहा होगा यहाँ तक यदि आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो, कि इलेवन क्वेश्चन में डेविड ईस्टन के अनुसार इनपुट फंक्शन है समर्थन, और दसवें क्वेश्चन मैंने आपको बताया कि बादाम के अनुसार यानी कि आलमंड के अनुसार इनपुट फंक्शन है आपका रुचि अभिव्यक्ति। तो दोस्तों इस तरह से बहुत ही बेसिक डिफरेंस में आपको दोनों थिंकर्स के बारे में दे सकते हैं, आपसे पूछ सकते हैं। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। डेविड ईस्टन के इनपुट आउटपुट दृष्टिकोण में फीडबैक का अर्थ क्या है? तो दोस्तों फीडबैक का अर्थ है डेविड ईस्टन के इनपुट आउटपुट दृष्टिकोण में सदस्यों द्वारा प्रतिक्रिया। उन्होंने बोला है कि जितना सदस्यों द्वारा प्रतिक्रिया होगी उतना ही इनपुट आउटपुट प्रॉपर आ पाएगा। बात करते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, बादाम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का रुचि अभिव्यक्ति नहीं है, मतलब इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन नहीं है। तो दोस्तों गैर संस्थागत हित समूह इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन यानी कि रुचि अभिव्यक्ति का हिस्सा नहीं है आलमंड के अनुसार। बात करते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर 14 की, हित अभिव्यक्ति का कार्य क्या है? तो हित अभिव्यक्ति राजनीतिक दल का कार्य है। बात करते हैं पंद्रहवें क्वेश्चन की। पंद्रहवां क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि राजनीतिक विचार के मुख्य प्रतिपादक थे। तो दोस्तों राजनीतिक संचार के मुख्य प्रतिपादक थे कार्ल ड्यूश। बात करते हैं साथियों इसी के साथ हम लोग सोलहवें क्वेश्चन की। आलमंड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक प्रणाली की क्षमता नहीं है? तो दोस्तों उत्तरदायी क्षमता राजनीतिक प्रणाली की क्षमताएं हैं, प्रतीकात्मक क्षमताएं राजनीतिक प्रणाली की क्षमताएं हैं, रचनात्मक क्षमताएं राजनीतिक प्रणाली की क्षमताएं हैं, लेकिन नियामक क्षमताएं राजनीतिक प्रणालियों की क्षमता नहीं है। तो दोस्तों करेक्ट आंसर जो है आपका वो हो जाएगा नियामक क्षमताएं। बात करते हैं 17 क्वेश्चन की। आलमंड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा आउटपुट फंक्शन नहीं है? अब देखिए एक पूछा था आपको इनपुट फंक्शन वाला क्वेश्चन और एक पूछना है अब आपसे कौन सा आउटपुट फंक्शन वाला। तो आउटपुट फंक्शन नहीं है राजनीतिक दल। बात करते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर 18 की। क्वेश्चन नंबर 18 एक बुक से संबंधित है। आपको ये बताना है कि ये जो किताब का मैंने यहाँ पर आपके लिए टाइटल दिया हुआ है, ये किताब किसके द्वारा लिखी गई है। किताब का नाम दोस्तों, जैसा कि मैं मेरे बहुत सारे videos में आपके लिए ऑलरेडी बताया हुआ हूँ कि किताब का नाम आपको भले ही किताब इंग्लिश में याद नहीं हो रही हो, लेकिन उसका हिंदी अनुवाद मत कीजिएगा, आप सिंपल उस किताब को इंग्लिश में लिख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो लिखा है ना ये इंग्लिश है, मतलब हिंदी और इंग्लिश का कॉम्बिनेशन। तो किताब का नाम है a framework for political analysis और a system analysis of political life. इस किताब को दोस्तों लिखा हुआ है डेविड ईस्टन ने। ईस्टन पर यूजुअली किताब का नाम पूछा जाता है, तो आप ईस्टन संबंधित जो किताबें हैं वो आप जरूर तैयार करके जाइएगा। फिर भी आप अलग से कभी कमेंट करते हो, पूछते हो मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर भी, तो मैं आपको डेफिनेटली पूरा एक लिस्ट दे दूंगा, आप उससे भी कर सकते हैं। बात करते हैं 19 क्वेश्चन की। प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट किसके द्वारा लिखी गई थी? तो दोस्तों फिर से एक किताब आपके सामने है, प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट लिखी गई है आर्थर बेंटले के द्वारा। बात करते हैं 20वें क्वेश्चन की, जो कि हमारे वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। डेविड ईस्टन के अनुसार इनपुट आउटपुट दृष्टिकोण में निम्नलिखित में से कौन से दो वातावरण मौजूद हैं? तो दोस्तों डेविड ईस्टन के अनुसार इनपुट आउटपुट दृष्टिकोण में अंतर सामाजिक और अतिरिक्त सामाजिक वातावरण मौजूद हैं। तो दोस्तों I hope ये छोटा सा मेरा आपके लिए प्रयास अच्छा लगा होगा, आपको क्वेश्चंस में कुछ तो हेल्प मिली होगी। और मिलता हूँ मैं आपके साथ अच्छी तैयारी के साथ ऐसी किसी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे हम कुछ और Important Questions। तक के लिए जुड़े रहिए आप आपके अपने यूट्यूब चैनल आर्ट्स की दुनिया के साथ। जय हिंद, जय भारत।